Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
26 नवंबर को संविधान दिवस और संविधान दिवस पर जो हजारों प्रकार की यात्राएं, रैली, मार्च, प्रदर्शन, संविधान घर घर, संविधान को बांटना, संविधान को पढ़ाना, संविधान का रट्टा लगाना, संविधान की क्लास, संविधान का सम्मेलन, संविधान बचाओ संघर्ष समिति, संविधान का ये, संविधान का वो, क्या इस तरह से संविधान बचेगा? संविधान को खतरा कैसे है और संविधान बचेगा कैसे, इस पर कोई बात नहीं करना चाहता। एक नया काम मिल गया है लोगों को, पैसा इकट्ठा करने का, अपने संगठन के अस्तित्व को बचाने के लिए कार्यक्रम लगाने का, अपनी नेतागिरी, अपने टिकट, अपनी पोजीशन, अपना कोई संवैधानिक पाने के लिए लोगों का जमवाड़ा लगाकर अपना फोटो खिंचाने का, अपना हैंडबिल पोस्टर फोटो के साथ लगाने का, अपना चर्चा करने का एक नया काम और मिल गया। कुछ दिन पहले तक यही लोग आरक्षण बचा रहे थे। अभी आरक्षण बचाने का जिक्र कोई नहीं करता। आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति, आरक्षण बचाओ मेला, आरक्षण बचाओ अभियान, आरक्षण बचाओ नीति, आरक्षण बचाओ सम्मेलन, आरक्षण बचाओ रैली, आरक्षण बचाओ रैला, आरक्षण बचाओ प्रदर्शनी, आरक्षण पे कुठाराघात, आरक्षण की समीक्षा, आरक्षण ऐसा, आरक्षण वैसा, लोग भूल गए। पर संविधान नया काम आ गया, आरक्षण बचा नहीं। जो लोग पुराने हैं याद करें, इससे पहले लोग एट्रोसिटीज, उत्पीड़न बचाने के लिए उत्पीड़न विरोधी आंदोलन, उत्पीड़न का सम्मेलन, इकट्ठे होने का, उत्पीड़न ना हो इसके लिए गोष्ठियां, इसके लिए संगोष्ठियां, सारे काम करते थे। मुद्दे कहीं और से आते हैं, बदल जाते हैं, नेता नए नए मुद्दों को पकड़ लेते हैं। जैसे आरक्षण नहीं बचा वैसे ही संविधान भी नहीं बचेगा। अगर संविधान खतरे में है तो पता कर लेना चाहिए कि संविधान खतरे में है या नहीं है, बचेगा तो कैसे बचेगा। भारत में इस बात के लिए जितने भी समणों के संगठन है उनतीस लाख, वो बात नहीं करेंगे, ना वो बात करना चाहते हैं, ना उनको बात करना पसंद है। वो आपस में एक दूसरे से उलझे हुए हैं, एक दूसरे के दुश्मन हैं, क्योंकि संगठन से संगठन टूट के आए हुए हैं। जैसे bamcef एक थी, bamcef जब टूटी तो उसके टूटने का जो आधार रहा वो आपसी झगड़ा रहा। मंच, माला, पद, प्रतिष्ठा, पैसा, अहंकार, बहुत सारी चीज़। कोई ये कहे कि ऐसा नहीं है तो बताए कि फिर टूटी किस लिए, कोई बताता नहीं। पर झगड़े के कारण तो बुराइयां ही होती हैं। और पद, पैसा, पश, पंच, ये जो माला है, ये जो पोजीशन है, ये जो चंदा है, यही झगड़े के कारण होते हैं, क्योंकि इनमें और है भी क्या। तो जो संगठन आपस में झगड़ के अलग-अलग हुए हों, कैसे मिलेंगे आपस में, क्यों मिलेंगे आपस में? अगर उनके ईगो अहम ना होते, उनके अहम वहम, उनके घमंड ना होते तो वो टूटते क्यों? और अगर वो टूटे हैं तो अहम, ईगो, घमंड बड़े या कम हुए? अगर वो कम होते तो जुड़ जाते, बड़े हैं इसलिए वो ज़्यादा ताकत लगाते हैं एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए। देखो हमारे अधिवेशन में इतने लोग, दूसरा कहता है देखो हमारे अधिवेशन में इतने लोग। अभी अधिवेशन लगने वाले हैं दिसंबर के महीने में, हर साल लगते हैं, बस अधिवेशन ही लगते हैं, अधिवेशनों के परिणाम नहीं आते, दुष्परिणाम बहुत आते हैं। कोई कह सकता है कि ये जो जनजागृति आई है तो क्या बिना अधिवेशनों के या बिना कार्यक्रम के आई है? ये बात भी सही है कि जो जनजागृति आई है वो लोगों ने अधिवेशन के थ्रू या जो भाषण सुने हैं या जो किताब पढ़ी हैं या जो लोग चिल्लाए हैं उनसे आई है, इसमें कोई इनकार नहीं है। पर जो सारे अधिकार गए हैं वो भी इनकी वजह से गए हैं। अगर इनमें जनजागृति आई होती और ये जनजागृति का सही इस्तेमाल किए होते और ये सच में जागृत होते तो अधिकार बढ़ते, तो आरक्षण और बढ़ता, तो संविधान खतरे में ना आता, तो ये सत्ता के मालिक भी होते, तो ये नीति पॉलिसी बनाने में इनकी पूछ होती, इनको सारे लोग पूछते, देश में इनका बिना कोई डिसीजन नहीं होता। तो जनजागृति तो आई है, मगर जनजागृति आपस में लड़ने की आई है, जनजागृति आपस में अपने संगठन तोड़ने की आई है, जनजागृति लोगों से, गरीब लोगों से चंदा इकट्ठा करके अपना काम चलाने की आई है। इसमें किसी को शक हो, किसी को सुबह हो तो आ जाए। जूम पर डेली मीटिंग होती है तीन घंटे, समण संघ की जूम की मीटिंग। वहाँ बहुत सारे संघी बैठते हैं, समण संघी बैठते हैं, बात करते हैं। कोई कहता है कि उसका संगठन अच्छा है, वो क्रांति करेगा तो आए और आके बताए। कोई कहता है कि उसका bamcef अच्छा है, वो क्रांति करेगा तो आए आके बताए, बहस कर ले, तर्क वितर्क कर ले, जितना चाहे उतना कर ले। पर ये जागृत लोग कभी भी जूम पोर्टल पे समण संघ के तर्क वितर्क करने में कभी नहीं आए और ये आएंगे भी नहीं।
कैसे आएंगे? क्योंकि गलत काम कर रहे हैं। सही काम करने वाले को डर क्या, पर जो गलत काम करता है पोल खुल जाएगी, लोग सवाल पूछेंगे, क्या जवाब देगा। इसलिए अलग-अलग पॉकेट बनी हुई हैं, अलग-अलग दायरे बने हुए हैं, अलग-अलग गुट बने हुए हैं, अलग-अलग गिरोह बने हुए हैं, अलग-अलग घेरे बने हुए हैं, घेराबंदी हो रही है। तेरा bamcef, मेरा bamcef, तेरा समता सैनिक दल, मेरा समता सैनिक दल, तेरा भारतीय बौद्ध महासभा, मेरा भारतीय बौद्ध महासभा, तेरी ये, ये राजनीतिक पार्टी, मेरी ये राजनीतिक पार्टी, तेरा ये दलबल सेना आर्मी, मेरा ये दलबल सेना आर्मी। हर खेमे के टुकड़े हैं, हर जगह टूट है, हर संगठन में लोग आपस में उलझे हुए हैं, एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हैं, कट्टर। आपस में मिलेंगे नहीं, कभी बैठ के बात भी नहीं करेंगे। बहुत कोशिश की है बहुत लोगों ने, पर असफल ही रहे। कोई कह सकता है कि मैं सफलता लेके आ सकता हूं, बहुत अच्छी बात है, करे कोशिश, दिखाए, पर होगा नहीं। तो क्या करना चाहिए? जो समण संघ पॉलिसी अडॉप्ट करता है वो बेहतर है। समण संघ के लोगों ने बहुत मेहनत करी इनको इकट्ठा करने के लिए, पर असफल। इनके ईगो, अहम, चंदे, धंधे, पद, पोस्ट, मंच, माला, माइक बहुत बड़ा इशू है। समाज इनके लिए कोई इशू नहीं है, समाज इनके लिए कोई सरोकार नहीं करते समाज से। इसलिए समण संघी आपस में इकट्ठे होने लगे और पूरे देश में इकट्ठे हो रहे हैं। अभी अधिवेशन लगेंगे, दिसंबर आ रहा है bamcef के। कोई कहीं लगाएगा, कोई कहीं लगाएगा, कोई कहीं लगाएगा, कोई कहीं, कोई छोटा, कोई मोटा, कोई कैसा, कोई कैसा। पैसा तो समाज का ही जा रहा ना, टाइम तो समाज का जा रहा ना। और जो अलग-अलग टुकड़ों में लगाते हो उसे किसको दिखाते हो? क्या जिनके विरोध में लगाते हो उनको पता नहीं है कि आप सोए हुए लोग हो? क्या उनको पता नहीं है कि आप टूटे हुए लोग हो? क्या उनको पता नहीं है कि आपके झगड़े हैं? दुनिया भर के व्हाट्सएप पे आपके झगड़े आते हैं, दुनिया भर के यूट्यूब पे आपके झगड़े आते हैं, दुनिया भर की पोस्टों में झगड़े आते हैं। तो क्या वो लोग अंधे हैं? वो देखते नहीं हैं, वो पढ़े लिखे नहीं हैं? तो क्या करोगे अधिवेशन लगा के? चार दिन का मेला, मौज मस्ती, करोड़ों रुपए स्वाहा, कुछ मिलेगा? कोई समाज को कुछ तरक्की होगी? कोई गारंटी मिलेगी? कोई गारंटी नहीं है। अलग-अलग लोग हमेशा पिटते हैं, अलग-अलग अधिवेशन भी पिटते हैं, अलग-अलग सम्मेलन भी पिटते हैं। छब्बीस नवंबर खूब रैली मेला, लोग पर्सनल व्यक्तिगत जोर लगा रहे हैं, खुशामदे कर रहे हैं, आओ चंदा इकट्ठा कर, आओ। कुछ उनके सहयोगी नेता बनने के लिए कर रहे हैं, जो बड़ा ऑर्गेनाइजर होता है वो बड़ा नेता बनने के लिए करता है। पर आप तो सोच लो, संविधान क्या कहता है? संविधान कहता है मेरे को बचाना है, मेरे को मजबूत करना है, तो इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। आपको अगर मुझसे अधिकार चाहिए तो आप इकट्ठे होके आओ, बहुमत के साथ इकट्ठे होके आओ। मेरे को जनसंख्या चाहिए आधी। भारत में तो 30% जनसंख्या पे काम हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे दल बल होते हैं, 30% लोग भी इकट्ठे हो जाते हैं तो भी काम हो जाता है। बहुत सारे लोग हैं जो थोड़ी थोड़ी संख्या में इकट्ठे हैं, वो संविधान से पूरी उन्हें सुरक्षा मिलती है। संविधान उनके लिए बहुत बढ़िया किताब है। पर जो लोग छः हज़ार सात सौ तैंतालीस हज़ार टुकड़ों में या जो उनतीस लाख टुकड़ों में बटे हुए हैं, उनतीस लाख संगठनों में बटे हुए हैं, उनके लिए संविधान क्या देगा? उनके लिए कुछ नहीं दे सकता। इसलिए संविधान ये कहता है, मैं खतरे में नहीं हूं, मुझे कोई खतरा नहीं है, खतरा आपको है और आपका खतरा मैं दूर कर सकता हूं, ऐसा संविधान कहता है। क्या कहता है संविधान? मैं आपका खतरा दूर कर सकता हूं, बस शर्त इतनी सी है कि आपको इकट्ठे होकर आना है। आना भी कहीं नहीं है, इकट्ठे होकर रहना है। मेरे को पता चल जाएगा। संविधान कहता है कि मेरे को पता चल जाएगा कि अब आप इकट्ठे हो, आपके अधिकार आपके घर पहुंच जाएंगे। कोई धरना प्रदर्शन करने की आवश्यकता नहीं है, कोई चिल्लाने की आवश्यकता नहीं है। उनको देखो जो इकट्ठे हैं, क्या वो धरना करते हैं, क्या वो प्रदर्शन करते हैं? वो इकट्ठे हैं, संवैधानिक अधिकार सारे उनके पास चले जाते हैं। जो बिखरे हुए लोग हैं उनके भी संवैधानिक अधिकार उधर चले जाते हैं, क्योंकि संविधान उसी को अधिकार देता है जो इकट्ठे हैं। इतनी सी बात समझ में नहीं आती है। अगर नेता हो तो इतनी बात तो समझ में आती होगी कि संविधान में लिखा हुआ है कि जिसका जनबल होगा, जिसका बहुमत होगा, जिसके पास में ज़्यादा परसेंटेज होगी, संविधान उसी की बात मानेगा। चाहे पार्लियामेंट में एमएलए एमपी हो या ना हो, चाहे पार्लियामेंट में जनप्रतिनिधि हो या ना हो, चाहे विधानसभाओं में आपके विधान परिषद के अंदर आपके एमएलए हो या ना हो, आपके पास जनसंख्या बल है, सब आपकी बात मानेंगे। तो इकट्ठा होना चाहिए। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, कभी सोचा आपने? मेरी रैली यहां लगेगी दिल्ली में जंतर मंतर पे, अगले दिन मेरा कार्यक्रम यहां लगेगा, उससे पहले पूर्व संध्या को एक मार्च मैं निकालूंगा, उससे पहले एक संविधान सम्मेलन मैं करूंगा, मैं संविधान बांटूंगा, मैं संविधान का वाचन करूंगा। अलग अलग, सब अलग अलग। अरे भाई कौन समझाएगा? कोई माई बाप है नहीं है? लोगों की कुछ भावना समझते नहीं समझते हो? ये जितने लोग हैं भारत के, जो समण लोग हैं, इनकी सबकी इच्छा है कि सब इकट्ठे होके आने चाहिए। आपको नहीं दिखाई देती, आपको नहीं समझ में आती है, तो छोड़ दो ना इस काम को। क्यों करते हो? जब इकट्ठे होने का दम ही नहीं है, जब इकट्ठे होने की बात ही नहीं है, जब ईगो अहम घमंड इतने ज़्यादा है, तो छोड़ दो। किसी ने कहा थोड़ी है।
अपने आप लगे हो, नहीं होता है तो छोड़ दो, कोई बेइज्जती थोड़ी है इसमें। समाज को इकट्ठा करने आए थे, अगर असफल हो तो मान लो कि असफल हो, इसमें क्या इंसल्ट है। पर धंधा बना लिया हो तो कौन छोड़ेगा, पर चंदा आता हो तो कौन छोड़ेगा, किसी को अगर पद पोस्ट चाहिए तो कौन छोड़ेगा। ये समस्या है। इसलिए यहाँ कोई समाज सेवा करने नहीं आ रहा। अगर आपको लगता हो कि कोई संविधान बचाने वाला संविधान को बचाने हकीकत में आ रहा है तो उसका क्या ईगो और क्या अहम। दूसरा संविधान बचाने वाले से उसका क्या झगड़ा, तीसरा संविधान की रैली करने वाले से उसका क्या झगड़ा, ये इतने सारे 26 नवंबर को कार्यक्रम होते हैं, इनमें क्या झगड़ा। जब सबको ही संविधान की बात करनी है और संविधान कहता है कि इकट्ठे होकर आना है तो झगड़ा कहाँ है? पर झगड़ा है, इसलिए इकट्ठे नहीं होते। बात कह देंगे कि संविधान बचाना है, अभी संविधान तो बचेगा नहीं। जैसे आरक्षण नहीं बचा वैसे ही संविधान नहीं बचेगा। आरक्षण की जो संस्थाएं थी वही बिक गईं, सरकारी कर्मचारी अपनी नौकरी नहीं बचा पाए, वैसे ही संविधान भी नहीं बचेगा। पर संविधान किसी को शो नहीं होगा, पता नहीं चलेगा। जैसे आरक्षण इनडायरेक्ट चला गया कि ना रहेंगी दफ्तर और एजेंसियां, विभाग, और ना रहेगा आरक्षण, ठीक वैसे ही संवैधानिक स्ट्रक्चर की सारी चीज़ें खत्म हो जाएंगी। जो संवैधानिक बॉडीज हैं वो सब प्राइवेट लिमिटेड हो जाएंगी। संविधान अपनी जगह बुक में रहेगा, पर उसके में लागू करने के लिए कुछ होगा नहीं। ऐसा ही होता है। इसलिए अगर बचना है और संविधान को मजबूत करना है या अपने आप को मजबूत करना है या बचाना है, तो ये रैली, ये धरने, ये प्रदर्शन, ये सम्मेलन, ये गोष्ठी, ये पाठ, ये पाठशाला, इनमें जाना बंद कर दो। इनको चंदा देना बंद कर दो। इनको कहो संविधान बचेगा जब इकट्ठे होके आओगे तब, संविधान मरेगा जब अलग-अलग आओगे तब। अलग-अलग वालों से बात मत करो, अलग-अलग वालों को भाव मत दो, उनकी रैलियों में मत जाओ, उनके अधिवेशन में मत जाओ, उनके कार्यक्रम में मत जाओ। उनको बोल दो रैली में जाएंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, अधिवेशन में जाएंगे जब सारे bamcef इकट्ठे होके आएंगे तब। तुम समाज से भी बड़े हो, समाज की सुनते नहीं हो। कितने हजार, कितने लाख, कितने करोड़ लोग हैं जो बार-बार कहते हैं कि इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। तुम इतने बेशरम हो गए हो, तुमको शर्म नहीं है, तुमको अकल नहीं है, बिल्कुल ही बेच खाई है। बाबा साहब का मिशन पूरा खत्म करने पर लगे हुए हो, पूरे दलाल बन गए हो, दुनिया को जगाते हो, खुद सोए पड़े हो। तुमको इतनी सी बात समझ में नहीं आती कि ये सामाजिक काम है, प्राइवेट काम नहीं है, तुम्हारे घर का काम नहीं है जो तुमने इसमें घर की दुकानें खोलनी है। ये सामाजिक काम है। अगर इसमें ईगो, अहम और घमंड और इसमें व्यक्तिगत लड़ाई है तो अपने घर जाओ। यहाँ ऐसे व्यक्ति की जरूरत नहीं है। यहाँ ऐसे व्यक्ति की जरूरत है जो सबको साथ लेके चले और सबके साथ चले। ऐसे व्यक्ति की जरूरत है जिसमें ये मादा है वो इकट्ठा होने के लिए आए, और जिसमें मादा नहीं है वो अपने घर जाए। और ये जो धंधा पानी चल रहा है इसको बंद कर देना चाहिए तुरंत।
ये आवाज़ जो मैं बोल रहा हूँ ये सब उन साधारण लोगों की है जो परेशान हैं तुम्हारे जैसे नेताओं से, जो बिल्कुल अकल का इस्तेमाल नहीं करते और कहते हैं कि हम जागरूक हैं, हम जगा रहे हैं। अरे पहले जगो, उसके बाद लोगों को जगाना। ये अधिवेशन, ये रैली, ये रैले, ये प्रदर्शन, इनको बंद करो। ये सत्तर साल से लगातार चल रहे हैं, इनसे अधिकार जा रहे हैं, अधिकार आ नहीं रहे। अगर इकट्ठे हो जाओगे तो रैली, धरना, प्रदर्शन करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है। देखो उन लोगों को जिनको अधिकार मिलते हैं, कौन सा सड़क पे आता है, कौन सा रैली करता है, कौन सा प्रदर्शन करता है, कौन सा काएँ काएँ करता है, कौन सा हेलो हेलो करता है, कौन सा हाय हाय करता है। शांति से रहते हैं, इकट्ठे रहते हैं, उनके संवैधानिक अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं और तुम्हारे भी पहुंच जाते हैं। इसलिए सभी साधारण लोगों से समण संघ की अपील है। इसलिए सभी साधारण लोगों से समण संघ ये कहता है, इकट्ठे होके आएँ तो चंदा देना, इकट्ठे होके आएँ तो रैली में जाना, इकट्ठे होके आएँ तो बात मानना, अलग-अलग इनकी बात मत मानना। अलग-अलग मानोगे तो ये आखिरी मौका है, फिर सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, तो फिर कहने लायक भी नहीं बचोगे। मेरी बात से अगर किसी को कुछ बुरा लगा हो तो मैं सभी संघ के लोगों से, समण संघ के लोग लोगों से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।